हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे चैनल पे। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ आप किस तरीके से डोमेन परचेस कर सकते हैं godaddy के थ्रू। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। एक एक स्टेप मैं यहाँ पे बताऊंगा, तो वीडियो बारीकी से देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें। तो देखिए, गूगल में सबसे पहले तो आपको लिखना है godaddy। जैसे आप लिखेंगे वैसे ही सबसे ऊपर में इसका टॉप में इसका ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पे आपको यहाँ पे दिखने को मिलेगा। इसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी यहाँ पे डाल दूंगा। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं। तो जैसे क्लिक करेंगे कुछ इस तरीके से इसका होम पेज आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके से आपका यहाँ पे वो डोमेन आपको लिखना है जो डोमेन आप यहाँ से ख़रीदना चाहते हैं, जैसे कि www.myweb.com या जो भी आप चाहते हो अपना वो यहाँ पे डाल दीजिए। लेकिन उससे पहले आपको यहाँ पे एक अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा। तो राइट साइड में आप यहाँ पे देख सकते हैं साइन इन का यहाँ पे ऑप्शन है। साइन इन का मतलब है अगर आपके पास अकाउंट है तो साइन इन में जाएंगे। रुकिए, जैसे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं, देखिए दो चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, एक तो न्यू कस्टमर और दूसरा रजिस्टर्ड यूज़र। अगर आपके पास अगर ऑलरेडी इसमें अकाउंट है तो साइन इन में हम जाएंगे, अदरवाइज न्यू कस्टमर में हम जाके यहाँ पे सिंपल से अकाउंट क्रिएट करेंगे। जैसे कि देखिए हम न्यू कस्टमर में हम क्लिक किए हैं। उसके बाद देखिए सिंपल सा आपको email ID, user name, password वगैरह डाल के आप इसे आगे प्रोसीड कर सकते हो। तो जैसे कि मेरा यहाँ पे ऑलरेडी इसमें अकाउंट है तो मैं इसमें साइन इन कर लेता हूँ। तो चलिए मैं साइन इन कर लेता हूँ यहाँ पे, क्योंकि देखिए जब भी डोमेन आप खरीदेंगे तो जो भी आपने यहाँ पे अकाउंट क्रिएट किया है तो यहाँ से आपको जो भी है ऑपरेट यहाँ से करना पड़ेगा। तो इसीलिए यहाँ पे अकाउंट क्रिएट करने की ज़रूरत पड़ती है। जैसे कि देखिए हमारा यहाँ पे लॉगिन हो चुका है। लॉगिन होने के बाद माई godaddy के पेज पे फिर से हम वही आ जाएंगे होम पे। तो दोस्तों जब आप लॉगिन करेंगे तो यहाँ पे आपका नाम यहाँ पे ऐसे लिख कर आ जाएगा, क्योंकि आपने यहाँ पे ऑलरेडी अकाउंट क्रिएट कर लिया और यहाँ पे आपने साइन इन कर लिया है। तो जो भी डोमेन खरीदेंगे तो इस अकाउंट से आपको ऑपरेट होगा। तो देखिए अब हम यहाँ पे आ जाते हैं इसके होम पेज पे और यहाँ पे फाइंड your perfect domain. तो वो डोमेन का नाम लिखिए जो डोमेन आप खरीदना चाहते हैं। तो एक बार आप सर्च कीजिए यहाँ पे बहुत सारा चीज़ कि वो अवेलेबल है कि नहीं है, क्योंकि अगर अवेलेबल नहीं होगा तो आप उसे नहीं खरीद सकते हो। तो एबिलिटी भी यहाँ पे हम चेक करेंगे। तो चलिए जैसे कि हम यहाँ पे खरीदते हैं। तो दोस्तों देखिए जैसे कि मैं यहाँ पे एक नाम लिखना चाहता हूँ, लिख कर मैं इसे सर्च करूंगा। पहले तो मैं देखूंगा वो अवेलेबल है कि नहीं है। तो सबसे पहले तो आपको ये खुद को एक रिसर्च कर लीजिए यहाँ पे कि वो अवेलेबल है कि नहीं है। तो चलिए जैसे कि मैं यहाँ पे देखता हूँ। तो दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे सर्च किया है codertpoint.com। अब मैं इसे सर्च करता हूँ और ये देखूंगा कि ये अवेलेबल है कि नहीं है।
तो यहाँ पे जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारा अवेलेबल यहाँ पे दिखा रहा है codertpoint.com available है। अगर अवेलेबल है तो आप इसे कार्ट में ऐड करके इसे आप आगे बढ़ सकते हो। और भी आप नीचे में आप अगर देखेंगे तो जैसे कि किसी किसी को .com नहीं चाहिए होता है तो जैसे कि यहाँ पे देखिए .org का ऑप्शन दिया गया है, .in का ऑप्शन दिया गया है, और भी बहुत सारा यहाँ पे बहुत सारा चीज़ यहाँ पे दिया गया है। जैसे कि देखिए कोडर्स पॉइंट है यहाँ पे, तो देखिए इसका प्राइस आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा है, 2,49,000। तो जैसा आप लेना चाहते हैं एकदम शॉर्ट वगैरह तो उसका कुछ ज़्यादा प्राइस होता है, लेकिन हाँ आप अपने बजट के हिसाब से यहाँ पे आप देख लीजिए। जैसे कि देखिए ये मेरा परफेक्ट बजट यहाँ पे लग रहा है। अब देखिए मैं यहाँ पे ऐड टू कार्ट करूँगा क्योंकि जो मैंने यहाँ पे सर्च किया है .com डाल के ये अवेलेबल है और मैं चाहता हूँ कि इसे मैं खरीदूँ। तो चलिए हम ऐड टू कार्ट में हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। ऐड टू कार्ट हम कर दिए हैं तो ऊपर में देखिए वन डोमेन यहाँ पे सेलेक्टेड यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। अब उसके ऊपर में देखेंगे कंटिन्यू टू कार्ट है, अब हम यहाँ पे करेंगे क्लिक। अब देखिए यहाँ पे ये आपका प्रोसीड हो गया है। अब देखिए यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे प्राइवेसी प्रोटेक्शन यहाँ पे रहता है, जिसका आपका पर ईयर का 299 रुपये यहाँ पे लगेगा। और अल्टीमेट प्रोटेक्शन सिक्योरिटी, आप अगर ये एक्स्ट्रा फीचर से आप लेना चाहते हो तो लीजिए, अदरवाइज़ यहाँ पे नो thanks में जाइए क्योंकि आप एक्स्ट्रा पैसे नहीं देना चाहते हैं। फिर से नीचे में आएंगे, यहाँ पे देखिए यहाँ पे प्रोफेशनल ईमेल्स में भी हमारा क्लिक है ऑलरेडी, जो कि 29 रुपये महीना लग रहा है, हम इसे भी नो thanks हम कर देंगे। फिर उसके बाद हम नीचे में आएंगे, देखिए यहाँ पर वेब होस्टिंग जो दिखा रहा है तो हम भी इसे नो thanks में करेंगे, ठीक है। अब कंटिन्यू टू कार्ट हम फिर से यहाँ पे करते हैं। तो दोस्तों देखिए जैसे कि हमने कंटिन्यू टू कार्ट में यहाँ पे क्लिक किया तो देखिए बिलिंग इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो जो भी आपका नाम से यहाँ पे अकाउंट क्रिएट किया है ऑलरेडी यहाँ पे आ जाएगा, first name last name country यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे आपको फ़ोन नंबर डालना है, यहाँ पे एड्रेस डालना है, यहाँ पे जिप कोड, स्टेट, सिटी और ऑर्गेनाइजेशन, GST अगर आप है तो आप यहाँ पे दे सकते हैं, ठीक है। ये जो बिलिंग इन्फॉर्मेशन होगा, जैसे कि कभी भी कोई भी ख़रीदारी आप करते हैं तो एक बिल जनरेट होता है, बस सिर्फ वो उसके लिए है, उससे ज़्यादा कुछ नहीं है यहाँ पे। उसके बाद देखिए हम यहाँ पे आते हैं your item. अगर राइट साइड में आप अगर यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे कि वहाँ पे 499 वैसे दिखा रहा था, लेकिन अभी देखिए 1238 रुपये यहाँ पे दिखा रहा है। लेकिन हम क्या करेंगे, ये 2 साल के लिए यहाँ पे सेलेक्टेड है, मैं अभी 1 ईयर के लिए सेलेक्ट करता हूँ क्योंकि जब फिर मैं रिन्यू कर लूँगा जब दूसरा साल पे जाऊँगा। तो ये भी बात याद रखिए, जब भी जितने साल के लिए आप यहाँ पे खरीदते हैं, 2, 4, 5, 10 जितने भी है, फिर उसके बाद आपको उस डोमेन को रिन्यू करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए मैं 1 साल के लिए ही मैं यहाँ पे खरीदना चाहता हूँ, 499 यहाँ पे लिखा गया। और फिर आप जब नीचे में देखेंगे तो टोटल जो अमाउंट है यहाँ पे कुछ आपको बढ़ा हुआ यहाँ पे देखने को मिलेगा, क्योंकि देखिए इसमें कुछ परसेंट का यहाँ पे टैक्स लगा गया हुआ है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं 499 रुपीज़, 89 रुपीज़ का आपका यहाँ पे टैक्स है। टोटल जोड़ के यहाँ पे 588.57 है। ठीक है, नॉमिनल रेट है, कोई ज़्यादा भी नहीं है। और यहाँ पे अगर आप चाहें तो यहाँ पे कस्टमर केयर से बात भी कर सकते हैं। जैसे देखिए कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन का यहाँ पे नीचे दिया गया है, अगर ज़रूरत हो तो आप बात कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे बिलिंग एड्रेस यहाँ पे डाल देता हूँ। तो दोस्तों अभी हमने यहाँ पे एड्रेस यहाँ पे डाल दिया, बस हम यहाँ पे सेव में क्लिक करेंगे, ये आपका सेव हो जाएगा। तो दोस्तों अभी हम क्या करेंगे, इसका पेमेंट करेंगे। पेमेंट के लिए देखिए यहाँ पे कार्ड का ऑप्शन दिया गया है, आप यहाँ से कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे पेमेंट करते हैं। पेमेंट डिटेल सारा डालने के बाद दोस्तों यहाँ पे जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे कंप्लीट परचेज में आपको यहाँ पे जाना है। उसके बाद पेमेंट गेटवे यहाँ पे आपका खुल के आएगा। जैसे कि देखिए यहाँ पे अभी थोड़ा प्रोसेस हो रहा है, यहाँ पे देखिए CCFN यहाँ पे आ रहा है, तो थोड़ा वेट करते हैं। यहाँ पे देखिए HDFC bank आ रहा है, मतलब जो भी आपका बैंक होगा वहाँ पे आएगा। तो अपना जो भी है डिटेल कीजिए, फिर वह उसके बाद सबमिट कीजिए जो भी OTP आपका यहाँ पे होगा। जैसे देखिए यहाँ पे पेमेंट प्रोसीड यहाँ पे हो रहा है, हमने सारा डिटेल्स यहाँ पे भर दिया है। तो थोड़ा वेट करते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं thank you for your order, और ये हमने सक्सेसफुली हमने यहाँ पे पेमेंट भी कर दिया। देखिए ऑर्डर हमारा जनरेट यहाँ पे हो गया है। व्यू रिसिप्ट में अगर आप देखेंगे तो देखिए यहाँ पे वो डिटेल्स आ जाएगी। देखिए अकाउंट सेटिंग ऑटोमेटिकली यहाँ पे खुल गया और एक देखिए बिलिंग डेट, आज का डेट यहाँ पे दिया गया है और यहाँ पे ऑर्डर आईडी। ठीक है, ये आपका यहाँ पे आपने प्रोडक्ट अच्छे से परचेस यहाँ पे कर लिया है। अब देखिए जैसे मैनेज my domain में मैं जाता हूँ, डोमेन मैनेजर, तो यहाँ पे जितने भी आप डोमेन खरीदेंगे यहाँ पे पूरा सारा कुछ यहाँ पे आ जाएगा। जैसे कि देखिए यहाँ पे कोडर टी पॉइंट यहाँ पे आ गया है और इसका एक्सपायरी डेट अगर आप देखेंगे तो ये आपका 1 साल तक का यहाँ पे इसका वैलिडिटी है। तो यहाँ पे 1 साल के बाद फिर से आपको इसको रिन्यू करवाना पड़ेगा। और ये आपका ऑटो रिन्यूअल हमने अभी ऑफ करके रखा है, क्योंकि जैसे कि जब 1 साल कंप्लीट होगा तो ऑटो रिन्यू होगा। तो देखिए किसी आपने यहाँ पे डोमेन यहाँ पे इस तरीके से आपने खरीद लिया है। बस my domain में आपको यहाँ पे जाना है, my domain में, और आप अपने। तो दोस्तों I hope आपको वीडियो यहाँ पे अच्छा लगा होगा, यहाँ पे कुछ सीखने को मिला होगा किस तरीके से एक अच्छा डोमेन आपको खरीदना है, कैसे मैनेज करना है, एक एक स्टेप मैंने आपको बताया है। दोस्तों फिर भी अगर किसी भी तरह का अगर आपका डाउट होगा तो आप हमसे सवाल पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में, उसका रिप्लाई हम जल्द से जल्द करने की कोशिश करेंगे। तो मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, thank you, thanks for watching.